मॉर्निंग एवरीवन तो आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल में। और आज हम आपको एक काफ़ी खास story सुनाने जा रहे हैं, जो कि है अमेरिका की। तो नॉर्मली भाषा में आपको समझाएँ तो जैसे समाज में ये होता है कि यहाँ पे एक पुलिस विभाग रहता है और कुछ गली मोहल्ले के चोर उचक्के रहते हैं। तो बात यह है कि पुलिस का काम होता है कि जितने भी समाज में चोर उचक्के हैं उनको सही करे, कुछ को जेल में डाले, कुछ को कुछ को जुर्माना करे, कुछ को फांसी में लटका दे। तो ये पुलिस का अलग अलग तरीका रहता है और वो ये जुर्म साबित करने के लिए कभी कभी वो ऑन the spot पकड़ते हैं या फिर मतलब कि कभी कभी वो रेड डालते हैं या फिर कभी कभी मतलब कि ऐसे ही किसी के एफआईआर कराने पे फिर पकड़ते हैं। तो ये तरीका रहता है। तो आज की कहानी जो है वो है अमेरिका की और इसमें हम आपको बताएँगे कि किस प्रकार से करीब सौ चोरों को, जो कि एक ड्रग डीलर थे और समाज में काफ़ी गंदगी मचा के रखी थी उन्होंने, तो कैसे उनको पकड़ा गया और एक काफ़ी गजब का तरीका था। तो इसमें आप जानेंगे कि, कि कितना मज़ेदार story है यह। और यह है अमेरिका के अवासो ज़िले की। अवासो ज़िले में एक है मतलब कि अवासो ज़िलों में करीब सत्रह हज़ार आबादी थी उन्नीस सौ छियासी में। ये उन्नीस सौ छियासी घटना है। तो उन्नीस सौ छियासी में सत्रह हज़ार आबादी वाले उस मतलब कि ज़िले में बहुत लोग मेहनती थे और अपने काम धंधे में हमेशा लगे रहते थे। तो बात ये हुई कि उसी समय एक फैक्ट्री थी न्यू लाइन करके। तो फैक्ट्री में काफ़ी लोग काम करते थे और उसी से जीविका सबका चलता था। लेकिन चार पाँच साल बाद क्या हुआ कि उन्नीस उन्नीस सौ नब्बे में वो फैक्ट्री का मतलब कि जैसे जैसे कि उसकी आय घट गई और फैक्ट्री क्लोज हो गई और जो वहाँ के जो भी मज़दूर थे या फिर अधिकारी थे या फिर जो कंपनी में कार्य कार्य करते थे तो उनका आधार वही था कि उस कंपनी में काम करें और अप सर्वाइव करने के लिए या मतलब कि नॉर्मल कहें तो जैसे कि सब कुछ उसी के आधार पे था। तो अब ये हुआ कि वहाँ के युवा बेरोज़गार होने लगे। वो क्या किए कि वहाँ पे धीरे धीरे ड्रग्स जो होता है, ड्रग्स की सप्लाई होने लगी और उसी काम धंधे में लग गए। तो कुछ लोग ड्रग्स खरीदते हैं, कुछ लोग लेते हैं, कुछ लोग सप्लाई करते हैं। तो ऐसे ऐसे चेन बनाकर और पुलिस से भी बचना था तो वो लोग आपस में सप्लाई करते थे। तो धीरे धीरे करके ये मामला पुलिस तक पहुँचा। तो पुलिस ने सोचा कि ये तो काफ़ी ख़तरनाक है हमारे समाज के लिए, तो इनको कैसे पकड़ा जाए, क्योंकि ड्रग्स वास्तव में ख़तरनाक होता है किसी भी समाज के लिए। तो उन्होंने एक प्लान बनाया कि चलो इस, इसको पकड़ने के लिए एक नया तरीका ढूंढते हैं। तो उसी में एक पुलिस वाला था, तो पुलिस वाले का नाम था जॉन ब्राउन, हाँ जॉन ब्राउन था। तो उसने एक तरीका निकाला, उसने बोला कि क्यों ना हम इसको पकड़ने के लिए एक शादी का आयोजन करते हैं और आयोजन करने के लिए सब कुछ सबको इकट्ठा करेंगे और जो जो लोग ड्रग का सप्लाई करते हैं को शादी में शादी के समारोह में मेहमान के तौर पे बुलाया जाएगा। तो अब ये प्लानिंग बनी। अब प्लानिंग कैसे, अब प्लानिंग को मतलब कि धरातल पे उतारना था। तो ये हुआ कि अब इसको काम को कौन करेगा। तो वहाँ पे एक महिला अफसर थी, जिसका नाम था जॉन, पुलिस अफसर का नाम था जॉन ब्राउन और महिला थी डेवी। तो डेवी और जॉन ब्राउन को भेजा गया कि तुम लोग जाओ और उनके बीच में रहो और वहाँ से सब कुछ खबर देते रहना। तो जॉन ब्राउन और डेवी जो है जाते हैं वहाँ पे जो ड्रगिस्ट होते हैं उनके बीच में जाके रहने लगते हैं। यानी कि पहले थोड़ा दिक्कत होता है क्योंकि नॉर्मली आप कहीं भी जाके एडजस्ट जल्दी नहीं हो, हो सकते हैं ना किसी भी समाज में। पहले पहले आपको थोड़ा थोड़ा पहचान बनाना पड़ेगा, फिर उसके बाद मेल जोल, फिर पार्टी करेंगे। तो वो लोग भी जाकर पहले वहाँ पे रूम लिए और फिर जो पहचान बनाने लगे, फिर इधर उधर उनके साथ पार्टी करते हैं जो ड्रगिस्ट थे, जो ड्रगिस्ट वाला समाज था। तो क्या है कि जो खुलकर लोग नहीं रहते थे जो भी ड्रग का सप्लाई करते थे, क्योंकि ये कानूनन जुर्म था, तो वो अंदर अंदर ही सप्लाई करते थे ग्राहकों को। तो ये लोग भी ग्राहक के तौर पे वहाँ पे गए और उनके बीच रहने लगे, ड्रग लेने लगे, उनसे बातचीत करने लगे, दोस्ती करने लगे। कहीं भी पार्टी होती तो उनको बुलाते हैं और उनके द्वारा बनाई गई पार्टी में अपने भी जाते थे। तो धीरे धीरे पार्टी करते करते फिर विश्वास उन्होंने पूरा जीता। मतलब कि कई पार्टी इन्होंने भी दी और उन्हीं से ड्रग भी खरीदते थे और वहाँ पे जाकर एंजॉय भी करते थे। तो कुल मिला के उन दो पुलिस वालों ने जो अंडर कवर थे उन्होंने सबका विश्वास जीत लिया, जितने भी लोग थे वहाँ पे मतलब कि ड्रग समाज में। तो और उन्होंने एक लिस्ट बनाई, तो लिस्ट में करीब सौ लोगों का, करीब सौ एक एक सौ आठ लोगों का नाम लिखा जो कि ड्रगिस्ट थे मेन मेन और जो पुलिस के पकड़ में नहीं आने वाले थे। तो उन्होंने एक लिस्ट बनाई और अपने ऑफिसर को फ़ोन किया, सर कि हमने जो है यहाँ पे रहते हुए सब कुछ जानकारी इकट्ठा कर ली है और इनको पकड़ने का एक प्लान बनाया जाए ताकि इनको सौ को इकट्ठा पकड़ लिया जाए। तो हुआ ये कि उसके अधिकारी ने बोला कि अगर हम छापा मार के अगर पच्चीस लोगों को पकड़ते हैं तो पचहत्तर लोग भाग जाएंगे, वो लोग पकड़ में नहीं आएंगे और आबादी इतनी छोटी है कि उस खोजना बड़ा मुश्किल हो जाएगा।
तो उन्होंने बोला कि तुम ऐसा करो कि कोई दिमाग लगाओ कि इनको इकट्ठा पकड़ा जा सके और तुम उन्हीं के बीच रह रहे हो। तो उन्होंने निर्णय किया कि जो जॉन ब्राउन है और डेवी, उनकी शादी रचाई जाएगी और शादी रचाई जाएगी और उसमें जो भी खर्च होगा, क्या है कि पुलिस वालों के पास भी उस समय उतना पैसा नहीं था क्योंकि उन्नीस सौ छियासी का ज़माना था। तो शादी के लिए काफ़ी खर्च होना था, जैसे टेंट की व्यवस्था करना, खाने पीने की व्यवस्था करना, वो भी नकली शादी थी। तो उन्होंने क्या किया कि कैंटीन, जो आर्मी का कैंटीन रहता है, उससे कुछ सामान मंगवाए और उन्होंने उनको इंस्ट्रक्शन दिया कि तुम शादी की व्यवस्था करो और शादी ऐसा होना चाहिए कि सब कुछ असली लगे और तुमको क्या करना है कि तुम ड्रग डीलर के बीच में रह रहे हो तो तुम इनवाइट करना उन लोगों को पार्टी में ताकि सभी लोग आ जाएं और हम लोग पकड़ लेंगे। तो डिसाइड ये हुआ कि जो टेंट वाला होगा या फिर जो मतलब कि खाना खिलाते हैं या फिर पूरा व्यवस्था देखते हैं, फिर जो म्यूजिक सिस्टम में जो बाजा बजाते हैं, उस समय बाजा चलता था, आज आजकल की तरह डीजे नहीं था। तो जो म्यूजिक सिस्टम में बाजा बजाते हैं या फिर जो पूरी व्यवस्था देखते हैं रेस्टोरेंट टाइप में, तो उन्होंने क्या किया कि सबको जितने भी पुलिस वाले थे उनको वहाँ पे लगा दिया कि कोई कोई मतलब कि चारपाई बिछा रहा है, कोई टेंट लगा रहा है, कोई मतलब कि सब कुछ लग गए हैं, मतलब जितने लोग थे सब पुलिस वाले। और उनको ड्रेस ऐसा पहनाया गया कि सबके पास एक एक बंदूक हो। और फिर डेबी और जॉन ब्राउन को भी मतलब कि शादी का नाटक करना था। बात ये थी कि शादी इन्हीं दोनों की होनी थी और दोनों अंडर कवर पुलिस ऑफिसर थे। और जबकि वो लोग समझते थे जो ड्रग वाले थे कि ये लोग अपने दोस्त हैं। तो उन्होंने क्या किया कि जो शादी थी उससे तीन हफ्ते पहले सबको इनवाइट कर दिया। जितने भी ड्रग डीलर थे, 108 लोगों की लिस्ट बनी थी, तो सबको इनवाइट कर दिया कि यहाँ पे शादी होनी है, आप लोग आ जाना और हम दोनों लोग शादी करने वाले हैं। तो हुआ ये कि हुआ ये कि तीन हफ्ते बाद सब कुछ व्यवस्था भी करना था। तो शादी नकली थी इसलिए उन्होंने ज़्यादा तामझाम नहीं किया, मतलब इतना लिमिटेड खाना रखा कि बस काम चल जाए। और फिर जैसे कि ईसाइयों की शादी में होता है केक बड़ा सा मंगाया जाता है तीन लेयर का, तो केक के लिए उनके पास पैसे नहीं थे। तो उन्होंने क्या किया कि एक होता है कि लकड़ी का अंदर से खोखला केक बनाया और ऊपर से क्रीम व्रीम लगा के और पूरा उसको ऐसा मतलब कर दिया कि बाहर से वास्तविक केक लगे और अंदर से जबकि खोखला था। और और जितने लोग बैंड पार्टी में थे, वो सब बंदूक लिए हुए थे, सब पुलिस वाले थे। और उनको बताया गया था कि जब सब ड्रग वाले इकट्ठा हो जाएँगे तो तुमको एक ख़ास म्यूज़िक बजाना है। उसके बाद हम सब लोग मिल के उन लोगों को पकड़ लिया जाएगा, ताकि कोई भाग ना सके। और तुम लोगों को तब तक रुकना है जब तक कोई इंस्ट्रक्शन ना दिया जाए, कोई आदेश ना दिया जाए। तो हुआ ये कि अब शादी का दिन नज़दीक आने लगा। तो शादी के लिए सब कुछ तैयार थे और जो डेवी थी और जॉन ब्राउन, उन लोगों को शादी में दूल्हा दुल्हन बनाया गया। और शादी के लिए सबको जब इनवाइट कर रहे थे तो बात ये हुई कि छः छः बजे मतलब कार्यक्रम स्टार्ट हो गया छः बजे शाम को। तो मेहमान धीरे धीरे आने लगे। पहले एक दो ड्रग डीलर आए। मतलब कि जितने भी लोग थे वहाँ पुलिस वाले जो दूसरे वेश में काम कर रहे थे मतलब कि उनकी नज़र थी कि कितने ड्रग डीलर आ आ रहे हैं और काउंट करते थे। और सब कुछ चल रहा है और जो दूल्हा का बाप था या और दुल्हन की माँ थी, वो, वो क्या हुआ कि वो जो रिटायर्ड पुलिस अफसर थे उनको बनाया गया था। वो क्या हुआ कि ना जितने भी माँ बाप थे वो सब दरवाजे खड़े रहते और जितने भी ड्रग डीलर या फिर मेहमान के तौर पे जो भी लोग आते हैं उनको बोलते हैं कि आप लोग अपना जो है कोई हथियार हो तो आप लोग दे दीजिए, रख दीजिए और ये क्या है कि शादी का समारोह है तो आप लोगों को हथियार अंदर नहीं ले जाना चाहिए। तो सभी ने बात मान लिया और किसी ने कोई भी हथियार अंदर नहीं लाया। क्या क्या होता अगर कि अगर कोई हथियार ला देता तो पकड़ते समय दिक्कत हो जाती। तो ही हुआ ये कि सब लोग मेहमान जब इकट्ठे होने लगे तो इधर जब मेहमान इकट्ठे हो रहे थे तो करीब खाना अब खाना लिमिटेड था, खाना सब स्टार्ट हो गया तो खाना भी ख़त्म होने की कगार पे आ गया। और जबकि ड्रग डीलर करीब साठ आए थे, साठ करीब आए थे। तो इस प्रकार से उनका जो प्लान था वो फेल हो सकता था। तो उन्होंने क्या किया कि जो जो मेहमान थे खाने पे खड़े थे कि खाना और मिले तो उनको बोला गया कि अभी थोड़ा आ रहा है, आप थोड़ा वेट करिए, अभी बन रहा है ना। ऐसे ऐसे करके उनको टाइम काटना था कुल मिला के। तो हुआ ये कि आधे घंटे में करीब फिर सौ डीलर आ गए और आठ लोग नहीं आए। तो आठ लोग आठ आठ लोग नहीं आए तो फिर क्या हुआ कि जो जो पुलिस मैन था उसने इंस्ट्रक्शन दिया बैंड वालों को कि अब सब कुछ आ गए हैं, तुम लोग म्यूजिक म्यूजिक बजाते रहो जो भी है, और जो हम इशारा करेंगे तो तुम म्यूजिक बदल देना ताकि सब जान जाएँ कि इस खास म्यूजिक पे सब कुछ बंद करके अब सबको पकड़ लेना है और अपनी बंदूक निकाल लेनी है। और चूँकि दूल्हे दुल्हन के पास भी बंदूक थी तो क्या हुआ कि करीब आठ बजे के करीब जब सब लोग इकट्ठे हुए तो एक पुलिस वाले ने बैंड वालों को इशारा किया, तुम ये गाना बजाओ कि let play with criminal, okay. जैसे ये पुलिस वालों का गाना था। तो जब ये गाना बजा तो वहाँ पे जितने ड्रग के लोग थे तो उसने बोला, सब बोले कि ये सब क्यों बजा रहे हो, तो पुलिस वालों का गाना है और तुम इसमें क्यों बजा रहे हो। तब तक सभी लोगों ने जित जितने लोग थे वहाँ पे सबने बंदूक तान दी और जो जो भी अपराधी थे सबको घेर ली घेर लिया गया और एक एक को पकड़ के बाहर फिर वैन बुलाई गई और उनको बैठाकर करीब उसमें बताया जाता है कि करीब 96 ड्रग डीलर पकड़े गए, छियानवे ड्रग डीलर, और चार लोग जो थोड़ा बाहर थे वो भाग गए और बाकी लोग जो था पकड़ पकड़े गए। तो ये काफ़ी अच्छा तरीका रहा और कारगर तरीका रहा कि कैसे दो पुलिस ऑफिसर ने उनके समाज में रह के उनका विश्वास जीता और फिर उनका विश्वास के आधार पे अपनी शादी रचाई और अपनी शादी में सबको बुला के फिर पकड़वा दिया। तो ये मतलब अमेरिका के इतिहास में माना जाता है कि इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ कि करीब सौ ड्रग डीलर को एक साथ पकड़ा जाए या सौ चोरों को एक साथ पकड़ा जाए। तो ये वास्तव में एक बहुत बड़ी कामयाबी थी। तो बाद में ये हुआ कि जो ड्रग डीलर मतलब कि जेल में गए तो उन लोगों को बड़ी हैरानी हुई कि हम लोगों को पकड़ने के लिए ये सब लोग इतना नाटक किए, शादी रचाएँ, केक की व्यवस्था किए, मतलब कि टेंट बनवाए, फिर सब कुछ किए इधर उधर से, यहाँ तक कि जो दूल्हे का बाप था वो भी रिटायर्ड पुलिस अफसर अफसर को बनाया गया, दूल्हे की माँ को भी रिटायर्ड ऑफिसर को बनाया गया। तो ऐसे ऐसे सब लोग मिल के एक परिवार की तरह और सबको शो करा के फिर हम लोगों को पकड़ा गया है। वो लोग भी काफ़ी हैरान थे और करीब 96 ड्रग डीलर को पकड़ा गया और तब से माना जाता है कि वहाँ पे ड्रग का चलन जो है ख़त्म हो गया, क्योंकि जो मेन मेन थे, मेन मेन ड्रग डीलर वो पकड़े जा चुके थे। तो आज की story के लिए इतना बहुत है। और एक्चुअली मैं रिकॉर्डिंग करता हूँ संडे को, जैसे एक एक story, तो ये काफ़ी अच्छा चल रहा है मेरा और आप लोगों ने बहुत सपोर्ट किया है कमेंट में, या फिर इससे पहले हमने एक जो कहानी सुनाई थी चूहे के मौत पे एफआईआर पोस्टमार्टम और फिर उस पर किस प्रकार की सज़ा हुई है, तो ये काफ़ी शानदार चली है। और इसके अलावा हम यूट्यूब पे इंग्लिश पढ़ाते हैं, जो वो भी काफ़ी अच्छा चल रहा है। तो अगर आप लोगों को इंग्लिश सीखना हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करिए। और thank you so much for appreciating my effort and thank you.